हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंजना और anjanaskitchen में आपका स्वागत करती हूं। फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम आ गया है और इन सर्दियों के मौसम में हम ग्रीन लीफ वेजिटेबल्स को अपनी डाइट में पक्का इंक्लूड करते हैं। लेकिन क्या होता है, कई बार हम डेली डेली साग तो नहीं खा सकते हैं, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट रेसिपी बनाकर हम ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स को अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने पालक लिया है और इसको वॉश कर लिया अच्छी तरह से और इसको मैं मोटा मोटा कट कर लूँगी और फिर मैं लूँगी ग्राइंड जार और इसको मैं फाइन पेस्ट रेडी कर लूँगी इसका। फ्रेंड्स, पालक को हम किसी न किसी रूप में हमें डेली अपनी डाइट में इंक्लूड करना चाहिए, क्योंकि पालक में vitamin A, vitamin B, vitamin C and vitamin E भरपूर मात्रा में होता है। यही नहीं, विटामिन सी नहीं होता, इसमें पोटेशियम भी होता है, कैल्शियम भी होता है, मैग्नीशियम भी होता है, ओमेगा थ्री भी होता है और आयरन तो इसमें भरपूर मात्रा में होता है। इसलिए हमें पालक को अपनी डाइट में डेली इंक्लूड करना चाहिए, किसी भी रूप में करो। मैंने यहाँ पर पालक का पेस्ट रेडी कर लिया है और यहाँ दो कटोरी आटा लिया है और उस आटे में मैंने डाला है थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा डाला है मैंने यहाँ धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग जाएगा इसमें नमक। अब हमने पालक का जो पेस्ट रेडी किया था उसको हम डाल लेंगे और इसका एक सॉफ्ट सा डो रेडी कर लेंगे।
मोस्टली बच्चे पालक खाना लाइक नहीं करते, तो आप डिफरेंट डिफरेंट रेसिपी बना करके उनको खिला सकते हैं। यहाँ डो रेडी कर लिया और इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दूंगी। 10 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसके पेड़े तोड़ लूँगी इस तरीके से और यहाँ पर मैं आटा डस्ट कर लूँगी इसके ऊपर और इसकी एक चपाती बेल लूँगी। मैंने पालक का चीला भी बनाया है और पालक का पैनकेक भी बनाया है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, आप वहां पर विजिट करके आप देख सकते हो। आप बच्चों को इस तरीके से भी खिला सकते हो। कम ऑयल में आप बच्चों को डिफरेंट डिफरेंट पालक की रेसिपी बना करके आप खिला सकते हो। मैंने यहाँ पर एक चपाती बेल ली है। यहाँ चपाती को मैं गोल शेप में बेलूंगी अभी। इस तरीके से इसको पतला पतला बेल लेना है, इसको मोटा नहीं बेलना, इस तरीके से बेल लेना है। और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा घी ग्रीस करूंगी। इस तरीके से इसके ऊपर घी ग्रीस कर लेना है और इसको एक ट्रायंगल शेप में फोल्ड करना है इस तरीके से। इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेना है और नीचे से भी हमें फोल्ड कर लेना है इस तरीके से। अब बस इसको थोड़े हल्के हल्के हाथ से बेल लेना है। इस तरीके से बेलना है कि इसकी शेप खराब ना हो। अब बस इसके ऊपर हम सूखा थोड़ा सा आटा डस्ट कर लेंगे इस तरीके से।
ऐसे, और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार फ्रेंड्स ट्राई करके पक्का देखना इसको, बहुत ही टेस्टी लगता है। और कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मैंने इसको हल्के हल्के हाथ से बेल लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने तवा रख दिया है। तवा हो गया है गरम। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे पालक का पराठा और इसको दोनों साइड से हम सेक लेंगे। अब मैंने इसके ऊपर घी ग्रीस कर लिया है इस तरीके से। और ये देखो एकदम फूले फूले कितने टेस्टी यम्मी पराठे बने हैं पालक के। एक बार फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर करना। ये देखो, और इसको साइडों से सेक लेना है दबा दबा के, नहीं तो कच्चे रह जाएंगे साइडों में, बीच में से सिक जाएगा और साइडों से कच्चे रह जाएंगे, इसलिए इसको दबा दबा करके थोड़ा सा सेक लेना है इस तरीके से। अब ये सिक चुका है। अब मैंने यहाँ पर दूसरा डाल दिया है और दूसरा भी हमें इसी तरीके से सेक लेना है। और ये पालक के परांठे हैं, एक बार ट्राई ज़रूर करना। इस तरीके से आप स्टफ्ड परांठे भी बना सकते हो, कुछ भी आप इसमें अंदर भर सकते हो। अगर आपको स्टफ्ड पराठे की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं आपके लिए वो भी लेकर आऊँगी। और इसको अलट पलट करके दोनों साइड से सेक लेना है दबा दबा करके, और साइडों में इसको दबा करके सेकना है क्योंकि कच्चे रह जाते हैं साइडों में, बीच में तो सिक जाता है बट साइडों में कच्चे रह जाते हैं, तो इसलिए इसको साइडों से दबा दबा कर सेक लेना है। और ये हमारे पालक के पराठे हैं रेडी। और ये आज मैंने हरे धनिए की चटनी और आंवले की चटनी के साथ इसको सर्व किया है। आप इसको किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, आप इसको सब्जी के साथ भी सर्व कर सकते हैं या चटनी के साथ भी खा सकते हो। वीडियो को एंड करने से पहले फ्रेंड्स आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स में शेयर कर देना और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलना। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं, बाय बाय।